नमस्कार दोस्तों आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं दो रंग का ये खुबसूरा सा जूती लाए हूँ जिसे मैंने साथ नंबर के लिए बनाया है मैंने सलाई में 54 स्टीचेज डाला है और साथ लाइन सीधा सीधा बनाया है देखिए एक, दो, तीन इधर से है और चार, पांच, छे, साथ साथ लाइन सीधा सीधा बनाया है और ये आठवा लाइन है और रंग साइड तो पहला फंदा और आखरी फंदा हम उल्टा बनेंगे और बीच के सभी फंदे सीधे बुनेंगे और आखरी फंदा उल्टा इस तरह हमने आठ लैंड सीधा सीधा बुना है और ये चार धारियां उल्टे फंदों की आई है अब ये हमारा नौवा लाइन है और हम इसके तीन पार्ट करेंगे तो हम शुरू के 24 फंदे सीधा बूलेंगे और 24 फंदे सीधे बूलेगा हैं और अब हम यहाँ पे अपना दूसरा रंग लगाएंगे दूसरा रंग अटेश कर लिया है और अब उन आगे करेंगे दूसरा वाला कलर और छे फंदा हम प्रतेक फंदे में जाली देते हुए सीधा बनेंगे ये एक हुआ फिर उन अपनी और किया जाली देते हुए सीधा दो उन अपनी और किया जाली देते हुए सीधा तीन उन अपनी और किया जाली देते हुए सीधा चार पाँच और छे छे फंदा आमने प्रतिक फंदे को के पहले जाली दिया है यानि यहां पे यह 12 फंदे हो गया है और अब हम यहां पे यहां पे अपने मेन कलर वाले उनको के एक और गुले को यहां अटैच करेंगे और 24 फंदे लास्ट के इसको इसी रंग से सीधा बुलनेंगे दस्मी लाइन और रॉंग साइट सबी फंदे जो जिस रंग के हैं उल्टे बुलिये जाएंगे उसी रंग के उन से उल्टे बुलिये जाएंगे 14 लाइन और सामने से इन 24 फंदों को हम इसी रंग से सीधा बुलनेंगे और फ्रेंड्स अब हम फिर बीच में आ गये हैं तो बुलने से पहले इन दोनों फंदों को आपस में ऐसे क्रॉस कर लेंगे उन अपनी और करेंगे और अब इस जाली के ऊपर हमें जाली देना है उन आगे करेंगे और जाली देखते हुए सीधा फंदा बनाएंगे और एक और सीधा फंदा दो सीधा फंदा हो गया फिर यहाँ पे इस जाली के उपर भी हमें जाली देना है तो उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए दो सीधा फंदा बनाएंगे पहले हमने छे फंदों के पहले जाली दिया था और जाली देने से यहाँ पे अब दो फंदे हो गए है तो इस जाली की उपर जाली देंगे और इन दोनों फंदों को सीधा बुनाएं उन अपनी और किया जाली देते हुए दो फंदे सीधे यहाँ पर हमारा एक, दो, तीन, चार, पार, छे जाली पड़ रहा है और हर जाली के साथ फिर इन दोनों उनको आपस में क्रॉस करेंगे और किनारे के 24 फंदों को सीधा बुन लेंगे और रांग साइट से सबी फंदे उल्टे, जो जिस रंग से है, उसी रंग से उल्टा बुन लिया जाएगा तेरावी लाइन और सामने से 24 फंदों को सीधा बुन लेंगे 24 फंदा सीधा बुनने के बाद हमें यहाँ पे ध्यान देना है अब दूसरा रंग लगाने से पहले ऐसे क्रॉस करेंगे और पहले जाली देंगे और तीन फंदों को सीधा बुनेंगे लेके फ्रेंट्स जाली के उपर जाली पढ़ रहा है और यहाँ पे हर सीधी लाइन में छे जाली पढ़ रहे हैं तो इस तरह जाली के उपर जाली डालते हुए हमें 12 जाली बनाना है उन अपनी के उर किया जाली के उपर ऐसे जाली जालेंगे और यहाँ पे दो फंदे सीधे दिखाई देना है तो उन्हें सीधा बुन लेंगे पिर देखें यहाँ जाली पड़ रहा है तो जाली के उपर ऐसे उन अपनी ओर करेंगे और उन अपनी और करने से जाली पढ़ जाएगा और यहाँ पर यह तीन सीधे फंदे हैं उन्हें बून लेंगे यहाँ जाली दिखाई दे रहा है तो जाली हमको यहाँ बनाना है जाली बनाने के लिए उन अपनी और करेंगे और उसके बाद इन तीनों सीधों फंदों को सीधा बुनेंगे जाली पढ़ गया और तीन सीधे फंदे बन गया इसी तरह हमें बारह जाली तक बुनना है और इधर के 24-24 फंदे इसी रंग से बुने जाएंगे तो मैं आपको बुन के दिखाते हूँ देखिए फ्रेंट्स 12-12 जालिया पढ़ चुकी है और ये देखिए एक दो तीन चार पांच छे तो अब हमको 12 जालिया बनाने के बाद अब हमको इस रंग से कोई काम नहीं है तो सारे फंदे इसी रंग से हमें बुनने है और अब हमको जालिय भी नहीं बनाने है देखिए फ्रेंट्स ये 12 जालिया पढ़ी हुई है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा यानि 24 लाइन ये और 8 लाइन ये 32 लाइन कंप्रीट हो गया है और ये 33 लाइन है तो 33 लाइन में हम इसको दो पार्ट में बाट देंगे दो पार्ट में बाटना बहुत आसान है यहां पे पएच्छे हैं तो हमको तीन इस साइड में रेना है और तीन इस साइड में रेना है यहीं से इसको घूम जाएंगे षब में इधर की तरफ नहां कर दो पार्प आउसुआगे एक, दो, तीन और चार, दस्वे लाइन में हमने चार फंदे घटा दिये और अब पूरी लाइन उल्टा बुना जाएगा और इसके बाद चार लाइन और बुना जाएगा, तो चार लाइन बुनके मैं आपको दिखाती हूँ देखिए फ्रेंट्स, ये अब हमारा चौदहवा लाइन है, दस्वे लाइन में हमने चार फंदा घटाया था और अब ये हमारा चौदहवा लाइन है और चौदहवे लाइन में हम दस फंदा घटा देंगे देखिये friends दस फंदे घटा दे गया है और अब इस फंदे को इस पे चाढ़ा देखे और हमारा इधर का पोजिशन त्यार हो गया है और ऐसा ही हमें दूसरी तरभ बनाना है और इसमें हमने दसवे लाइन में ये चार फंदे घटाया थे और उसमें हम चुकि राइट साइट से घटाएंगे तो नवे लाइन में चार फंदे घटाएंगे तो मैं आठ लाइन बना के आपको दिखाती हूँ देखिए फ्रांट्स ये दूसरी तरफ आठ लाइन बनके त्यार है और ये नवा लाइन है तो चुकि हमको शुरुवात में ही घटाना है तो नवे लाइन में हम चार फंदा घटा देंगे एक दो तीन चार ये चार फंदा घट गया अब इस लाइन को बस हम सारे फंदे सीधा बुलनेंगे और उसके बाद जो फंदे बचे हुए हैं उनको हम बारा लाइन तक नार्मली आगे से सीधा और पीछे से उल्टा बुनते हुए कम्प्लेट करेंगे तो मैं बारा लाइन आपको बुनके दिखाती हूँ देखिए फ्रेंट्स बारा लाइन ये कम्प्लीट हो गया है और अब ये तेरह हमा लाइन है और इस लाइन में हम शुरू के दस फंदे घटा देंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और दस दस फंदे घटाने के बाद इसको ऐसे बीच से ऐसे फोल्ड कर लेंगे और अब दोनों सलाईयों से एक-एक फंदे लेंगे और दोनों सलाईयों से एक-एक फंदा लेंगे और एक साथ लेके एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर दो नुसलायों से एक एक फंदे लेंगे एक उल्टा फंदा बनाएंगे और पीछे वाला फंदा आगे वाले पे चड़ा देंगे जैसे हम कंधा अपर सुल्डर जोडते हैं वैसे ही ये सारे फंदे आपस में जोड देंगे देखे फंदे जोड़ना शुरू हो गया है ऐसे ही करते हुए हम सारे फंदे जोड लेंगे मैं आपको जोड के दिखाती हूं देखिए फ्रेंड्स सारे फंदे जोड़े जा चुके हैं और अब हमको यहां पे सिलाई करने हैं यहां पे सिलाई करने हैं तो हम सिलाई कर लेते हैं देखिए फ्रेंड्स यह सिलाई हो चुकी है और अब हमको इसको ऐसे करना है और यहां पे सिलाई करने हैं यहां से शुरू करना है और ऐसे सिलाई करने हैं तेखिए फ्रेंड्स जूत्ती बनके तयार है यह आपको मेरी यह जूत्ती अच्छी लगी हुए तो आप भी इसे अपने लिए बनाए इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेयर कीजिए बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नॉटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आने आपको आपको सब्सक्राइब बहुत हैं अपने वीडियो आपको सब्सक्राइब में ऊजिए लिए